हाई स्टुडेंट्स वागत है आपका मैंने चैनल भी से भी अब में एक बार फेर से इस वीडियो में हम वैंडी ग्राफ जेनरेटर को देखेंगे इसके वर्किंग को देखेंगे इसके प्रिंसिपल को फिर इसका स्ट्रक्चर है क्या इसके डिफिनिशन को कैसे लिखना है और सारे बच्चे इसके एंसर को रटने का प्रियाज करते हैं रट के लिखने का आप अगर एक बार समझ जाए इस टॉपिक को तो रटने के आपको अवसिकता नहीं होगी और चुकिए एक्जाम के नजरी से काफी इंपोर्टेंट है पर बार इसकी असंका रहते है कि पां जो रखा गया है यह अगर हमसे पूचा जाए कि वैंदेग्राफ जेनरेटर एक्जैक्ली है क्या तो यह एक इलेक्ट्रो स्टैक जिनरेटर है जो कि क्या करता है तो छमता रखता है यूज अमाउंट में स्टैक इलेक्ट्रिक्सिटी पोटेंशियल को प्रोड्यूस करने क यह 20 मिलियन वोल्ट्स तक स्टैक इलेक्ट्रिक्सिटी पोटेंशियल डिवलप कर सकता है अब इसके अगर प्रिंसिपल की बात करें कि किस प्रिंसिपल पे बेज़्ट है तो यह इस प्रिंसिपल पे बेज़्ट है कि अगर एक चार्ज कंड़क्टर को हम अगर एक होलो कं इन्टेर्णली कॉंटेक्ट में लाते हैं जितना वो चार्ज होगा वो सारा उस आउटर हॉलो कंडुक्टर के सर्फेस पर चला जाएगा अब इस से फर्क नहीं पड़ता है कि अल्रेडी उस पहले से कितना चार्ज है मतलब बाहर जो हॉलो कंडुक्टर है उसके जो सर्फेस पर पहले से कितना चार्ज है इससे फर्क नहीं पड़ता है सिंपल एक one day graph generator के अगर हम बात करें अब इसके structure बनावट पर देखते हैं कैसी इसकी बनावट होती है तो एक rubber की belt होती है इसमें जो की दो roller की मदद से खूमती रहती है और ये दो roller क्या होते हैं तो एक electric motor से connected होते हैं जो उपर वाला roller होता है वो एक hollow spherical से surrounded होता है इसको हम एक insulated stand पे जो hollow spherical है उसको हम कैसे टिका के रखते हैं तो एक insulated stand पे वो mounted होता है नीचे वाला जो roller है उसके पास electron emitter जो की comb यानि कंगी क्या कार में होता है इसको हम spray comb भी बोलते हैं उसको fix किया जाता है इस comb में high positive voltage हम provide करते हैं external supply से external supply का क्या मतलब है तो battery हो सकते है external supply दूसरा comb जो होता है जिसको receiver बोलते हैं नीचे वाले comb को हम electronimeter और उपर वाले comb को receiver बोलते हैं ये simple सा setup होता है vendor graph generator का अब चलते हैं इसकी working पे कि ये काम कैसे करता है तो जब हम motor को on करते हैं तो motor चुकी roller से connected है तो roller घूमने लगते हैं और इसकी वज़े से rubber belt जो है उसके along घूमने लगती है जो comb नीचे वाले roller की तरफ placed होता है जिसको high positive charge हम external supply से provide कर रहे होते हैं ये क्या करता है तो ये सारे positive charge को उस belt पे transfer करता है अगर practical बात करे हम तो positive charge तो transfer नहीं होता है बलकि electrons जो है उनका transfer बैटरी में होता है और चुकी battery का एक end अर्थ में होता है तो जितने वो electrons होते हैं वो ground में directly transfer हो जाते हैं और चुकी वो belt घूम रहा है जिसको हम positive charge transfer कर रहे हैं तो सारा का सारा charge जो है उस belt के साथ घूमते हुए उपर की तरफ जो roller है वहां तक पहुंचता है जहां पर दूसरा कॉम प्लेश्ट होता है जिसको हम क्या बोलते है रिसीवर कॉम तो रिसीवर कॉम का क्या है तो यह सारे positive charge को receive करता है और चुकि यह कॉम किस से connected है फिर तो hollow conductor से connected है जो sphere hollow conductor sphere है उससे connected होता है तो इसके थुरू क्या होता है सारा charge उस hollow conductor के outer surface पे transfer हो जाता है अब यही process continue चलते रहती है तो क्या होता है कि बहुत huge amount में charge जो है वो outer hollow sphere पे collect हो जाता है और बहुत ज़्यादा potential develop हो जाती है तो surface जो है उसके लिए यह muscle जाता है कि इतने सारे charges को hold करना because क्यूं उसके लोजाता है इतने सारे charge को hold करना तो because of constant repulsion between like charges समान charges के बीच में constant repulsion होते रहती है इसकी वज़ा से जो spherical dome है उसके outer surface को इतने सारे potential को hold करना हम उसके रोजाता है तो जब potential surface का breakdown value of air से उपर चला जाता है तो leakage of charge होती है और आसपास की हवा जो है वो होना इस हो जाती है यह leakage of charge को रोकने के लिए हम क्या करते हैं तो outer dome को hollow sphere को उसके outer surface को काफी स्मूथ होना देते हैं तो असा करते हैं आप इसको अच्छे समझ में आ गया होगा और पीजाम में लिख सकते हैं इसका एंजर आप कमेंट में आए कि नेक्स्ट हम कौन सा टॉपिक कवर करें इस तरह से ताकि आपको आसानी होसे समझने में चनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस वीडियो को लाइक किजिए अगर आपको पसंद आया होता है